Hello everyone, welcome to Engineers Education Point. इस वीडियो में हम लोग advance electronics device and circuit 2019 का पूछा हुआ क्वेश्चन है। 10 के और में ये क्वेश्चन था, find Z parameter for the network shown in figure. ये फिगर आपको दिया हुआ है, इसका जेड पैरामीटर निकालना है। तो ये ब्रिज टी नेटवर्क है। देखिए यहाँ पे ये इनपुट वोल्टेज मान लिए we one है, आउटपुट वोल्टेज we to है। ये आपका करंट जो है इस पोर्ट में, इनपुट पोर्ट में I one है, ये आई टू है, और इसमें जो है इंटरमीडिएट वाला जो पोर्ट है, लूप है, उसमें I three मान लिए। अब देखिए यहाँ पे हम लोग इस पोर्ट के लिए ले रहे हैं, इनपुट पोर्ट के लिए, तो we one equal to क्या हो जाएगा, ये देखिए ये जो टू ओम रेसिस्टेंस है इसमें जो करंट आ रहा है, तो करंट I one का डायरेक्शन क्या है, इधर है, और I three जो जा रहा है इसका डायरेक्शन क्या है, इधर है। मीन्स I one का डायरेक्शन इधर है और I three का डायरेक्शन इधर है, अपोजिट है। तो क्या हो जाएगा, टू, ये रेसिस्टेंस वोल्टेज निकालने V one equal to K K V L लगा रहे हैं, K V L Kirchhoff's voltage law. तो यहाँ पे टू रेसिस्टेंस इंटू करंट, तो करंट क्या हो जाएगा, ये I one minus I three, क्योंकि I one का डायरेक्शन इधर है और I three का डायरेक्शन इधर है, तो I one minus I three plus इस फोर ओम में देखिए, फोर ओम में I one का जो डायरेक्शन है वो इधर है और आई टू का जो डायरेक्शन है वो भी इधर है, तो दोनों जुड़ जाएगा, सेम डायरेक्शन है, तो four into I one plus I two. अब इसको सॉल्व कीजिए तो two I one minus two I three plus four I one plus four I two क्या आ जाएगा, तो दो two I one plus four I one, तो six I one plus four I two और माइनस टू आई थ्री, इसको इक्वेशन वन मान लेते हैं, जो कि हमको पोर्ट वन को इधर जो है सॉल्व करने से आया इनपुट पोर्ट को। अब we two is equal to निकालिए इस साइड से, तो we to, we to में देखिए ये जो सिक्स ओम है इसमें क्या है, इसमें जो करंट जा रहा है ये आई टू करंट जा रहा है इधर, और I three जो है इसका भी डायरेक्शन इधर है, तो सिक्स ओम में क्या हो जाएगा, I two plus I three current हो जाएगा, और फोर ओम में क्या हो जाएगा, ये I two plus I one, I one भी इधर है और आई टू भी इधर है। तो देखिए यहाँ पे we two equal हो गया सिक्स इंटू इसमें जो करंट हो जाएगा क्या हो जाएगा, I two plus I three, तो I two plus I three plus four into I one I two plus I one कर दीजिए, तो six I two plus six I three plus four I two plus four I one कितना आ जाएगा, six I two, six I two plus four I two कितना हो गया, ten I two plus four I one plus six I three. इसको इक्वेशन टू मान लिए। अब इक्वेशन थ्री देखिए, ये इंटरमीडिएट पोर्ट के लिए ले रहे हैं, इंटरमीडिएट पोर्ट के लिए। तो इंटरमीडिएट पोर्ट के लिए क्या हो जाएगा, इंटरमीडिएट पोर्ट कहने का मतलब इंटरमीडिएट लूप जो है ये, इसकी बात हो रहा है, इंटरमीडिएट लूप, पोर्ट नहीं, इंटरमीडिएट लूप ये जो है इसके लिए ये वाला। तो इसमें देखिए करेंट जो है, आप देखिए यहाँ पे वोल्टेज क्या होगा, जीरो हो जाएगा, तो जीरो इक्वल टू क्या हो जाएगा। अब इस रेसिस्टेंस में देखिए तो टू ओम रेसिस्टेंस है, इसमें करंट का ये जो आई थ्री का डायरेक्शन इधर है और आई वन का डायरेक्शन इधर है, तो I three minus I one हो जाएगा, तो I three minus I one plus इस एट ओम में जो रेसिस्टेंस करंट है वो क्या है, I three है, तो eight I three, eight I three plus ये सिक्स ओम में जो रेसिस्टेंस करंट है वो क्या है, I two plus I three, ये I three इसका डायरेक्शन इधर और आई टू का भी डायरेक्शन इधर, तो I three plus I two, तो six I three plus I two कर दिए। अब देखिए क्या जाएगा, इसको सॉल्व कर लीजिए तो two I three minus two I one plus eight I three plus six I three plus six I two, इसको कीजिएगा तो कितना जाएगा, minus two I one plus eight I three six I three, तो आठ छः चौदह, चौदह और दो सोलह I three plus six I two, यहाँ से क्या आ जाएगा, तो ये I three equal to sixteen I three को इधर रखिए, इधर इसको I one और आई टू वाला टर्म जो है इधर ले आइए, तो two I one minus six I two equal to sixteen I three, तो I three equal to क्या हो जाएगा, two I one minus six I two बटे सिक्सटीन, तो इसको कीजिएगा तो टू आई वन बटे इसको क्या लिख सकते हैं, टू आई वन बटे sixteen minus six by sixteen I two, क्या आ जाएगा, I one बटे एट माइनस ये क्या आ जाएगा three by eight I two, इसको इक्वेशन थ्री मान लीजिए, तो I three is equal to कितना आ गया, I three is equal to आ गया I one बटे eight minus three by eight I two. अब क्या करना है, ये जो I three का वैल्यू आया है एक बार इक्वेशन वन में पुट कर दीजिए I three का वैल्यू, और एक बार इक्वेशन टू में पुट कर दीजिए इसका I three का जो वैल्यू है वो। तो देखिए इक्वेशन वन में जब पुट करेंगे, putting the value of I three in equation one we get, हमको क्या मिलेगा, तो we one equal to क्या है इक्वेशन वन में, देखिए six I one plus four I two minus two I three, इसमें I three का वैल्यू हम लोग पुट कर दिए तो I one बटे eight minus three I two बटे एट, इसको सॉल्व कर दीजिए तो कितना आ जाएगा, six I one plus four I two minus यहाँ पे टू बाई एट है तो वन बाई फोर हो जाएगा, तो means I minus I one बटे फोर और ये माइनस माइनस प्लस, तो कितना आ जाएगा, ये टू और एट है तो वन बाई फोर, तो मीन्स थ्री बाई फोर बचेगा और माइनस माइनस प्लस हो गया आई टू। यहाँ से सॉल्व कर लीजिए तो सिक्स I one और ये minus I one by four, I one I one को एक साथ रख लीजिए और आई टू आई टू को एक साथ, four I two plus three by four I two. अब इसको कीजिए तो कितना आ जाएगा, छः चौक चौबीस I one minus I one, तो तेईस I one बटे चार और आई टू के वाला कर लीजिए तो सोलह सोलह प्लस तीन उन्नीस बटे चार आई टू। अब ये जो है इस इक्वेशन को फोर मान लीजिए, इक्वेशन फोर, और इसको कंपेयर कर दीजिए जो जेड पैरामीटर का स्टैंडर्ड इक्वेशन है वो। तो जेड पैरामीटर का स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या है, V one equal to Z one one I one plus Z one two I two. अब कंपेयर कीजिए तो, तो वी वन वी वन है, आई वन आई वन है, तो यहाँ पे Z one one equal to क्या हो जाएगा, तेईस बट्टे चार, और Z one two equal to क्या हो जाएगा, उन्नीस बट्टे चार ओम। ये जेड वन वन क्या है, तेईस बट्टे चार ओम हो गया, और जेड वन टू क्या हो गया, उन्नीस बट्टे चार ओम। तो यहाँ से आपको जेड वन वन और जेड वन टू का वैल्यू निकल गया। नाउ अगेन, अगेन क्या करेंगे, putting the value of I three in equation two we get. Equation two जो है यहाँ पे V two equal to four I one plus ten I two plus six I three, ये आई थ्री जो है इसका वैल्यू हम लोग यहाँ से पुट कर देंगे। सिमिलरली उसी तरह पुट कर दीजिए, यहाँ से आप सॉल्व कीजिएगा तो क्या आ जाएगा, four I one plus ten I two plus यहाँ पे देखिए सिक्स बाई एट है तो three by four I one, और यहाँ पे प्लस माइनस तो माइनस हो जाएगा, ये तीन बट्टे चार हो जाएगा, तीन तीन नौ बट्टे चार बचेगा, माइनस नौ बट्टे चार आई टू। अब इसको क्या कीजिए, आई वन को एक साथ कर लीजिए, आई टू को एक साथ कर लीजिए, तो we two equal to क्या आ जाएगा, यहाँ पे फोर आई वन प्लस ये three by four I one plus ten I two minus nine by four I two, तो कितना आ जाएगा, सोलह तीन उन्नीस बट्टे चार आई वन प्लस ये आ जाएगा दस चौक चालीस में से नौ गया तो इकतीस बट्टे चार आई टू। इसको इक्वेशन फाइव मान लिए। अब इसको फिर क्या करना है, जो जेड पैरामीटर का इक्वेशन है स्टैंडर्ड इक्वेशन, उससे कंपेयर करना है। तो we two equal to क्या होता है, Z two one I one plus Z two two I two होता है। ये स्टैंडर्ड इक्वेशन है जेड पैरामीटर का। कंपेयर कीजिए V two V two I one I one, तो Z two one equal to क्या हो गया, उन्नीस बट्टे चार ओम, और Z two two equal to क्या हो गया, इकतीस बट्टे चार ओम। तो यहाँ से आपको निकल गया वैल्यू, क्या क्या निकला, तो देखिए यहाँ से जो मेरा निकला, एक बार देख लीजिए पूरा सॉल्यूशन को। अब देखिए यहाँ जो वैल्यू निकला वो Z one one equal to तेईस बटे चार ओम निकला, Z one two equal to उन्नीस बटे चार ओम निकला, और फिर जो है Z two one equal to उन्नीस बटे चार ओम है, और Z two two equal to इकतीस बटे चार ओम है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हैं आसानी से। Thank you for watching this video, thank you so much.